और सब गाइस कैसे हो आप सभी लोग मैं फ़र से हजर हो गया हुए एक नई वीडियो के साथ और इस वीडियो को कूल बनाने के लिए देखे मेरा वीडियो फुल ओके फुली वीडियो देखने का काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है इसमें हम बात करेंगे आज की वीडियो में टॉप टैन इंसेन हाई ग्राफिक्स गेम प्यास पी एम लोडर के लिए अवेलेबल हो चुके हैं ओके तो वीडियो इंट्रेस्टिंग होने व इस में टुके हैं और आपको दें पीयास-पी एम newspapers में और ओय्पिस में ग्राफिक्स बिए इसी वीडियो में जिकर करने वाले है तो लाइक कर देना चैनल परते हूं सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना चले तोप 10 के बारे में बाते करते हैं गेम्स के बारे में तो विनावेस्ट योटेम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं नंबर 10 PSP Emulator High Graphics गेम पर हमने रखा है टेकन 6 को चीहां दोस्तों अगर आप टेकन के सीरिस के फैन हो काफी जादा तो टेकन 6 आपके इंटरस्टिंग गेम रहा होगा यह अवेलिबल हो चुका है PSP Emulator के लिए इसका साइज की बात करें तो यह 200 से 3MB के बीच में आपको highly compressed मिल लेगा और अगर फुल गेम की बात करें तो यह 1.2GB के आलमोस्ट आपको टेकन 6 अवेलिबल हो गया है लिंक मैंने description प्रोवाइड ना करके एक website के बारे में बता दिया है वो है comment section में download करने के लिए अगर आपको यह गेम पसंद आयो तो comment section एक बार check out कर लिजेगा टेकन 6 चले दोस्तों नेक्स्ट गेम के और भरते हैं तो हमारा number 9 पर PSP High Graphics गेम है जो हमने रखा है Assassin's Creed Bloodline यह दोस्तों यह भी PSP एमलोडर के लिए काफ़ी popular गेम रहा है और काफी high rating का गेम रहा है इस पर मैंने download करने के लिए अलग से separate वीडियो बना रख किया है उसमें all प्रोसेस बता रखा है यह इस गेम के बाद गेम के बारे में बाते करें तो बैस्ट कुल SG Graphics का गेम है लाइक इसमें आपको मेरेंगे action प्लस adventure दोनों ही थोड़ी बहुत fighting भी देखने को मिलेगी और mystery soul करते करते जैसे आप इस गेम में level आप होता जाएगा तो आपका interest भी काफी आप होता जाएगा ओके दोस्तों तो गेम डाउलोड करने के लिए comment section चेक कर लिजेगा या मेरी वीडियो देख लिजेगा नेक्स्ट गेम के और भड़ते है तो 8 नमबर पर PSP High Graphics गेम हमने रखा है Prince of Persia Forgotten Sands चीहां दोस्तों इस गेम को डाउलोड करने के लिए आ काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग आपके लिए हो जाएगा ओके दोस्तों बात करें साइज की यह आपको मिलेगा 700-800 MB के बीच में highly compressed and full game मिलेगा आपको वन जीपी प्लस ओके दोस्तों डाउनलोड करने के लिए website पर जाके आप सर्च करके इसको फूल वर्जन डिवास में प्ले हो जाएगा लाइक इसकी ग्राफिक्स की बात करें जैसे आपको PC में देखने को मिलता है वैसे ही आपको PSP अमलोडर के जरीए अपने Android डिवास में देखने को मिलेगा जैसे जैसे आप इस गेम के अंदर घुसते चले जाओगे वैसे आपका इंट्रेस् गोस्ट ऑफ सपार्टा जियां दोस्तों यह भी काफी जादा पॉपुलर हो गया है PSP अमलोडर के जरीए अपने Android डिवास में प्ले करके खेला जाता है ओके दोस्तों गोड़ ऑफ फार गोस्ट ऑफ सपार्टा की बात करें तो यह आपको मिलेगा लाइक 100 MB से लेकर 300 MB तक हाइली कंप्रेश जियां दोस्तों इस पर मैंने अलग से सेपरेट वीडियो भी बना रखी है 100 MB में आपको हाइली कंप्रेश प्रवाइड कर दिया गया है ओके दोस्तों इस भी यह एक सूपर पावर गेम है यानि आपको सूपर पावर से रिलेटर आपको विलन मिलेगे ह freuen cos destroy करते वे रेक ओडिस्ट्रोइ अगे भढ़ना है आपको भी आपके पास विस्वपर पावर available होती है बिस्ट्रीयस भी छोल कर गें आपको हार एक लेवल इंक्रीश करती होगी जैसे से लेवल इंक्रीस होती जाएगी दिफिकल्टरे भी इंक्रीश इसकी साइज की बात करें, तो 500 से 600 MB के बीच आपको highly compressed मिल जाएगा, ये भी एक action plus adventure गेम है, fully version का गेम डाउलोड करने के बाद आपको 1.3 GB का इसका साइज हो जाएगा, low end devices में भी work करेगा, लेकिन थोड़ा बहुत lag कर सकता है, इस गेम की बारे में बाते करें, तो ये action plus adventure गेम है, यहाँ पे आपको कुछ fighting देखने को मिलेगी, और थोड़ी बहुत mysterious भी देखने को, यानि mysterious जैसे कुछ solve करने को मिलेगा, ओके, यहाँ पे आप एक गल होते हो, जो मलब इसको survive करते हुए, आगे बढ़ना होता है, हर एक level को मलब पार करना होता है, PSP emulator के लिए ये available हो चुका है, highly compressed download कर लिजिएगा, 500-600 MB के बीच में होगा, फुल वर्जन गेम डाउनलोड करोगे, वेबसाइट पर जाके, comment section में मैंने provide कर रखी है, अगर आपको ये गेम पसंद आता हो, तो डाउनलोड कर लिजिएगा, Tom Rider Legends, चलिए अब next game के और भरते है, number 5 पर PSP high graphics game, जो हमने रखा है, वो है Prince of Persia, Rival Swords, जियां दोस्तों, अगर आप Prince of Persia के काफी ज़्यादा series है, तो इसके जो game है, वो भी 2-3 available हो चुके है, PSP Amulodal के लिए, पहला जो मैंने बता चुका है, अब है Rival Swords, ये इसका size की बात करें, तो ये मिलेगा, आपको 700-800 MP के बीच में, highly compressed, इस पर भी मैंने separate video बना रहे किया, parts में divide करके आपको provide कर दिया है, ये भी एक high graphics game है, जो आपको PC में देखने को मिलेगा, लेकिन आपन PSP Amulodal के जड़िये हम ख्याल सकते हैं Android device में, ये भी एक mysterious जैसे action plus adventure game है, storyline based game है, इसमें भी आपको हर एक story, हर एक super villains मिलेगा, उसको destroy क करते हुए आगे बढ़ना होता है, like जैसे जैसी इसकी level increase होती जाती है, वैसे वैसे आपकी जो interest और difficulty दोनों ही increase होएंगी, download करने के लिए comment section check out कर लेजेगा, या मेरी video की channel पर visit करके video watch कर लेजेगा, उसमें पूरा process बताया हुआ है, next game के और बढ़ते है, number 4 game, PSP high graphics game, तो यह भी PSP emulator के लिए available हो चुका है, WWE All Star, इसकी graphics की बात करें, तो best college graphics, console graphics है, जिहां दोस्तों, इसकी जो graphics है, वो काफी high rated के graphics है, और आप PSP emulator के जरिए Android device में work कर सकते हो, जिहां दोस्तों, WWE series के अगर आप fan हो, तो All Superstar है, वो PSP emulator के लिए काफी ज़्यादा release हो चुका है, आप इसे Android device में play कर सकते हो, इसकी size की बात करें, तो 100MB, 300MB के बीच में आपको मिलेगा, 100MB में मैंने अलग से separate video बना रहा किया, आप इसको watch करके, download कर लीजिएगा, चलें, next game के और भढ़त इसको Android device में वैसे play नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसके graphics होने के करानापन, PSP emulator के जरिए, इसको Android device में play किया जा सकता है, size की बात करें, तो 900MB से लेकर, 1.5GB तक इसका size है, full game है, इसमें आपको मिलने वाले है, Super Hero X-Man, जिया दोस्तों, अगर आप X-Man movie के, या X-Man hero के काफी ज़ download कर लीजिएगा, नमबर 2 के बात करें, PSP high graphics game के बात आती है, तो यहाँ पे आपको Dantano Informo, नमबर 2 पर हमारी list में हाया है, जिसके जो graphics है, काफी high graphics है, console like graphics है, जिया दोस्तों, यह अपन PSP emulator के जरिए Android device में work कर सकते हैं, यहाँ भी, जैसे मैंने भी बताया, Super Power Villains मिलेंग जरिए high graphics का game, game happen, Android device में work कर सकते हैं, जिया दोस्तों, इसके size की बात करें, तो 1.3GB के almost size मिलेगा, फुल वर्जन गया, download करने के लिए website पर check out कर लीजिएगा, अब finally बात आती है, number 1 PSP high graphics game के बारे में, तो हमने रखा है, Marvel Ultimate Aliens 2, जिया दोस्तों, अगर आप Marvel series के fan हो, या Marvel Super superhero के fan हो, तो काफी ज़्यादा ये game भी interesting होने वाला है, number 1 पर रखने का मकसद ये था कि इसके जो graphics, वो insane 3D animation graphics है, और story based line, यानि हैड एक super hero, super power के साथ मिलेगा, आपको इसमें एक से बढ़ कर एक super villain भी आपको मिलेगे, जो आप movie में देखते हो, वैसा एक story based line आपको मिलने वाला है, PSP uploader के जरी आप इस high graphics game को android device में play कर सकते हो, इसकी size की बात करें तो 1.3 GB से लेके 2.5 GB तक आपको मिलने वाला है, low devices android devices में ये work करेगा, लेकिन उसमें lacking new problem आ सकती है, तो PSP setting करके उसमें भी ये work कर पाएगा, डाउनलोड करने के लिए अगर आप, इफ आपको ये website पर check out कर लिजेगा, तो ये हमारे दे, top 10 PSP high graphics game, जो आपको interesting लगे होंगे, I hope लगे हो, तो वीडियो पर like करके जाना, और comment section में इबर check out करके, कोईसा भी जो आपको game पसंद आया हो, डाउनलोड कर लिजेगा, इनके बारे में मैंने बताया है, high graphics game, साथ इसकी size के बारे म बताया है, और कुछ इसके game से related, कुछ information आपको अदी है, तो top 10 के list बना के मैंने आपको provide कर दी है, जो अच्छा भी game आपको पसंद आया हो, डाउनलोड कर लिजेगा, link मेंने discussion प्रोवाइड ना करके comment box में आपको website के बारे में बता दिया है, वह आपको PSP के full game आपको मिल ले वाले है, आप एंडर डिवेज में PSP मुलेटर के जरी वर्क करके असानी से play कर लीजिएगा, ओके दोस्तों, तो कोई भी game आपको पसंद आया हो, या वीडियो अच्छी लगी हो, information अच्छी लगी हो, तो वीडियो पर लाइक करके जाना, चैनल पर नहीं सस्क्राइब